तो आज हम 15 अप्रेल का इंडियन एक्स्प्रेस डिसकस करेंगे और इफ यूर लाइक इस अनालेसिस दन प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब और इफ यू वांट तो जोईन आपको लिंक और चैनल का नेम दिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा यहाँ पर फर्स निर्ज प्रदानमंतिरी संग्राले तीमूर्थी स्टेट न्यू डेली में इनॉग्रेट किया गया है डिफरिंट प्राइम मिनिस्टर्स के टाइम पिरेड में क्या हुआ उसके बारे में यहाँ पर मेंचिन है को मिला क्यूंकि 1965 में गवर्मेंट का एक सर्कूलर था वो सर्कूलर में ऐसा लिखा था कि कोई भी ओफिशल कम्यूनिकेशन अब यहाँ पर हिंदी लैंग्विज में होगी जिसकी वज़े से यहाँ पर हमें लैंग्विज एजिटिक्शन देखने को मिला और उनका फेमस स्लोगन जय जवान जय किसान और इमर्जनसी का भी यहाँ पर डिटियल डिस्क्रिप्शन में में मैंचिन के एमर्जनसी भी लगाई गई थी दिरिंग दे परियोड औफ इंद्रा गांधी दो इंपोर्टन लेजिसलेशन लाएगा है पहला लेजिसलेशन ये कि वोटिंग एज को रेड्यूस करके 21-18 साल कर दिया गया है इसके अलावा एंटिटिफेक्शन लॉबी देरिंग दर टेनौर अफ राजीव गांधी ही आया था राजीव गांधी ने साइंस और टेक्नोलोजी का यूस किया और यहां पर प्रोटेक्टिव लाइसंसिंग से हटकर हमें यहां पर मूफ करने लगे तोवर्स ग्रैजूल प्राजीव गांधी तो यहां पर प्राइवडाइजशन शुरू हो चुका था देरिंग दर टेनर अफ राजीव गांधी देरिंग दर पिरिड ओफ मनमोहन सिंग इंडो यूस सिविल नुकलियर डिल वही जोकी बहुत ज़ाद इंपोर्टेंट है आधार इनिशेटिव हुआ इंडिया में अभी भी जो 78% कंशी का ग्रॉस क्रॉप डेरिया है वो रेन फेड है इसका मतलब अभी भी हैं बहुत ज़ादा मौनसून डिपेंडेंट है अब कैसे पता चलता है कि मौनसून इस साल रेन जो है वो नॉर्मल क्यों है तो यहां पर निकाला जाता है long period average of last 50 years तो long period average is defined as the average of the last 50 years तो इससे पहले यह जो last 50 years थे वो consider किया जाते थे 1961 से लेकर 2011 तक अब यहां पर consider किया जा रहा है 1971 से लेकर 2020 तक तो अगर यहां पर long period average का 96 to 104% अगर rainfall रहती है तो उसको यहां पर normal consider किया जाता है तो the seasonal rainfall is considered normal when it is 96 to 104% of the LPA long period average अब हम आगे चलते हैं यहां पर त्रिंकोमली oil tank form की बात की गई है तो इंडिया और श्री लंका के साथ collaborate करके इंडिया यहां पर develop करेगा त्रिंकोमली oil tank form लेकिन इसमें यही बताया गया है कि त्रिंकोमली oil tank form develop करने में बहुत जादे टाइम लग सकता है क्योंकि वहां पर बहुत जादे ट्रीज आ चुके हैं इसके लिए वहां पर species रहती है तो ऐसे में श्रीलंकन government की permission की जरूरत है लेकिन श्रीलंका भी economic crisis से जूज रहा है उसके बाद यहां पर श्रीलंका की crisis, political crisis में भी तबदील हो चुकी है श्रीलंका भी IMF के पास जाएगा bailout के लिए तो basically यहां पर सारे कामों में time लगने वाला है तो इसलिए अगर trees को cut करना है तो यहां पर श्रीलंका गवर्मेंट की permission की जरूरत पड़ेगी लेकिन श्रीलंका भी यहां पर economic crisis से go through कर रहा है तो on April 12 श्रीलंका official announced that it was temporarily suspending repayment of external debt it is now seeking a bailout from the IMF तो यहां पर यह लोग IMF से bailout लेंगे तो ऐसे में कुछ time लग सकता है अब यह क्यों बनाया जा रहा है त्रिन को मली तो basically तीन main reasons है पहला जो reason है वो यह है कि यहां पर petroleum reserves रखे जाएंगे supply of petroleum and diesel across the country और यहां पर एक reason यह है कि यहां पर bunkering facilities develop किये जाएगी तो tanks are being refurbished for three commercial activities supply of petroleum and diesel across the country to store petroleum products and to offer bunkering facilities यह जो oil tank farm है यह 1932 में British ने बनाया था और British इसको use करते थे तो 1932 British built storage located next to the harbor was used by the allies during the second world war अगर हम त्रिन को मारी oil tank farm की जो हमें deal मिली है यह हमारे लिए बहुत ही beneficial होने वाली है क्योंकि वहां पर एक harbor है China Bay Harbor and that is set to be the finest natural harbor in Asia तो agreement gives India a strategic footprint on Sri Lanka's eastern coast with access to the China Bay Harbor set to the finest natural harbor in Asia तो आयोब आपको news clear हो गई हो अब हम आगे चलते हैं यहां पर कोई भी important news नहीं है यहां पर भी कोई important news नहीं है यह हम discuss करेंगे calling out hate तो hate speech को tackle करने के लिए हमारे पास क्या provisions उसके बारे में यहां पर mention है तो there are a whole bunch of laws meant to curb hate speech IPC में as per sections 153A, 295A and 298 जो कि criminalize करता है promotion of enmity between different groups of people on grounds of religion and language section 125 जो RPA का है वो यह कहता है कि any person in connection with the election promoting feelings of enmity and hatred on grounds of religion तो यहां पर यह offense punishable होगा for the imprisonment up to 3 years and fine or both section 505 जो है वो criminalize करता है multiple kinds of speech including statements जो कि यहां पर इसलिए दिये गए हो ताकि यहां पर violence हो या तो फिर यहां पर public order disturb हो तो बहुत सारे provisions है जो कि यहां पर hate speech को deal करने के लिए है law commission ने अपनी 267th report में बात की गई थी कि हमें new provisions introduce करने चाहिए within the penal court जो कि यहां पर specifically punish करें for the incitement to violence लेकिन author का यह कहना हमें नए provisions की जरुदनी हमारी पास provisions है हमें जरुरत है hate speech को tackle करने के लिए तो वो है political will की तो it's the lack of political will, blatant inefficiency and bias of the administration and shocking apathy of the judiciary जिसकी वज़े से जो हमारी constitution की secular spirit है वो kill हो रही है another watch rock should have been the media अब यहां पर जो disruptive fringe elements थे तो वो अभी तक fringe थे लेकिन अब उनको media की वज़े से वो main stream में आ रहा है तो hate speech को यहां पर main stream में लाया जा रहा है another watch rock should have been the media in recent years hate speech and all its varieties has acquired a systemic presence in the media and the internet तो for example किसी ने hate speech दी होती है तो यहां पर जो TV चैनल से वो अपने debate में बोलाते हैं फिर उससे discussion करते हैं तो basically आप यहां पर hate speech को media में लाकर main stream बना रहा हो तो यही author का कहना है और जिसकी वज़े से जो citizen को जो sensitize किया जाना चाहिए तो basically यहां पर जो citizen है उसका desensitizing हो रहा है तो by desensitizing the citizenry with a constant barrage of anti-minority sentiments जो ethical और moral bonds होने चाहिए वो नहीं हो पा रहे हैं तो this epidemic of mediatized hate speech is in fact a global phenomenon तो यह उप आपको clear हो गया हो यहां पर France के बारे में दो important points mentioned हैं जो कि हम discuss कर लेते हैं तो अगर Emmanuel Macron फिट से president बनते हैं तो basically वो यहां पर Macron becomes the first French presidential incumbent since Jackis Chirac in 2002 to win a second term तो यह हमें fact पता चल गया दूसरी बात France में हमें yellow west protest देखनों को मेले तो तो yellow west protest किससे related of France है क्यों yellow west protest हुईते हैं फ्रांस में तो two अगेंस्ट हुआ था यह inequality price rise and tax breaks for the wealthy that rocked France begin in 2018 तो आपको यह बताऊना चाहिए yellow west protest किससे related है अब हम आगे चलते हैं यहां पर को important news नहीं है हाँ यहां पर एक नाम mention है अरूज अफताब का यह first पाकिस्तानी वुमेन है जिनको यहां पर ग्रैमी मिला था तो अरूज अफताब अब हम आगे चलते हैं वाइडनिंग डेटा डिवाइड इस आर्टिकल में सिर्फ यह बताया गया है कि government तो हमारे डेटा कलेक करती रहती लेकिन government citizens को किसी भी डेटा को प्रवाइड नहीं करती है तो बेसिकली government हमारे डेटा कलेक कर रही है लेकिन government कोई भी हमें डेटा प्रवाइड नहीं करती ताकि हम यहां पर government की accountability को ensure ना कर सके है तो data can improve people's life in various ways लेकिन उसके बाद भी जो यहां पर political factors है वो कोशिच करते हैं कि लोगों तक data ना पहुँच पाए लेकिन ऐसा में कुछ होता हुँच दिखाई दे नहीं रहा है तो अगर लोग इंफर्मड होंगे तब यहां पर government की accountability को ensure कर सकते है लेकिन उसके लिए सबसे important factor क्या है लोगों के पास data होना ची लेकिन अगर लोगों के पास data ही नहीं है तो लोग यहां पर accountability ensure करेंगे तो करेंगे कैसे तो यही बात यहां पर बताई गई है तो ensure the government is sufficiently empowered to collect and use information about its citizens तो government तो हमारे data collect कर रही है for example enormous amount of data collect किया गया during the period of pandemic आरोगी से तु आपका use किया गया इस कलाब immunization की उपर यहां पर data collect किया जा रहा है along with traditional instrument चैसे की census में data collect किया जाता है sample surveys में data collect किया जाता है various departments यहां पर data collect किया जाता है लेकिन यहां पर लोगों को कोई data provide नहीं किया जाता है तो increasing gap in accountability is stark in India the Indian state is fast acquiring the characteristics of a surveillance state जो कि data तो collect कर रहा है लेकिन यहां पर distribute नहीं कर रहा है लोगों में वो data फिर यहां पर बताया गया कि water or sanitation survey का data बहुत delay करके release किया गया periodic labor force survey का data है पर delay करके release किया गया consumption survey 2017-2018 के data तो तक release ही नहीं किया गया है आगे हम चलते हैं बाबा साहब's warning he was a nation builder with a difference जैसे कि Gandhi, Nehru, Shubhashchandra, Bhagat Singh इन्होंने British imperialism के against लड़ा लेकिन यहां पर जो सबसे बड़ी लड़ाई थी बाबा साहब मेट कर जे कि वो यह थी कि casteism और untouchability से कैसे लड़ा जाए इन था हिंदू community उनका central question यह था कि इतने time से untouchability चल कैसे रही है फिर उनको यह बात पता चली कि untouchability और casteism इसलिए चल रहा है क्योंकि उसको religious sanctity provide कर दी गई है तो following a deep study of the Hindu religious text he came to the conclusion that because of the religious sanctity provided to the casteism इसके लवाँ इनकी एक book है The Annihilation of Caste जो कि यहां पर Baba साहब Ambedkar जी की किताब है बाबा साहब Ambedkar जी बाद में आपर Buddhism में convert हो गया थे Ambedkar worked to embedded the objectives of liberty, equality and fraternity and the concept of dignity अब यह आपको पता है कि यहां पर एं drafting committee के member थे जिन्होंने आपर constitution को draft किया है सबसे important point उन्होंनों यह कहा था एक warning दीती इन्होंने इनका warning यह था कि कभी भी हमें hero worship नहीं करने कि कोई भी leader है तो उसकी hero worship नहीं करने क्योंकि अगर आप hero worship करोगे तो धीरे धीरे आप क्या कर दोगे अब dictatorship में तबदील हो जाओगे तो another warning was against the peculiar Indian habit of devotion और hero worship of leaders that is his bhakti as he emphasized bhakti religion में तो अच्छा है कि आपका salvation होता है salvation of the soul होता है लेकिन politics में अगर आप bhakti कर रहो तो basically आप यहाँ पर dictatorship की तरफ move कर रहो तो it is quite possible for this newborn democracy to retain its form but give place to dictatorship in fact इसलिए opposition का मजबूत होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है अब यहाँ पर author का यह कहना है कि current regime में हमें देखने हो को मिल रहा है कि corporate power को बहुत दा effect दिया जा रहा inequality लगा दरबट रही है communal hatred यहाँ पर फैलाने की कोशिश की जाती है mobs के allow किया जाता है कि वो दूसरों को यहाँ पर humiliate करें तो basically यह सब danger है और बाबा साहब ने इसके बारे में वार्ण किया था यहाँ पर एक temple का mention है चेनेक केशुवा temple जो की बेलूर में है और इसका age old tradition यह है कि chariot festival से पहले रत उत्सप से पहले यहाँ पर कुछ passage को recite किया जाता है from the Quran तो यह आपको पता उने चेनेक के शुषवा temple कहाँ पर है तो करनाटका में बेलूर में है आगे हम चलते हैं यहाँ पर mention है IDBI के bank के बारे में तो IDBI bank को categorize किया गया है private sector bank में लेकिन जो IDBI bank के यहाँ पर shares है वो LIC को दिये गये थे तो 94.71 अभी भी LIC और government का stake है लेकिन उसके बाद भी उसको private sector bank के तरह categorize किया जाता है तो IDBI bank is controlled by the government directly and indirectly public sector LIC 49.24% stake है bank में तो total promoter holding है वो LIC और government के इंक्लूट करके 94.71 है लेकिन उसके बाद भी हैं पर bank को according to the RBI categorize किया जाता है as a private sector bank और इस पेज में कोई important news नहीं है यहाँ पर Finland और Sweden का यह कहना है कि वो NATO को join कर सकते है तो ऐसे में रश्या ने वांट किया कि हम nuclear deployment कर देंगे अगर आप यहाँ पर NATO को join करते हो क्यूंकि वैसे भी रश्या की जो आर्मी बहुत जादा stretch है तो ऐसे में इतना जाद अर्मी deployment तो रश्या नहीं कर सकता तो रश्या ने यहाँ पर clear कर दिया कि वो यहाँ पर nuclear deployment करेंगे तो वन और रश्यान प्रेसिडेंट विलादीमिर पुतिन्स तो फिल्लेंड तो यहाँ पर 300 km का बॉर्डर शेर करता है और फिल्लेंड और सुडेंड यहाँ पर दोनों ही कंसिडर कर रहे हैं कि यह नेटो को जोइन कर लें तो आई होब आपको आजका नीस पेपर समझ आ गया हो अधने रहे होएप्या के आप ए लिए भी औरके विडियों ने लिएक सहरे हो सब्सक्राइब कर दो आएक यहाँ